हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप सब लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं सीएमपी डिग्री कॉलेज में ऑनलाइन क्लासें सभी फर्स्ट ईयर की स्टार्ट कर दी गई हैं। जी हाँ दोस्तों, आप लोग सही सुना, BA, BSc, BCom, BCA first year की जो क्लासें हैं वो स्टार्ट कर दी गई हैं और इसका नोटिस भी आ चुका है। टाइम टेबल भी आप लोगों को, टाइम टेबल अभी जो आया है कुछ सब्जेक्ट का आया है फर्स्ट ईयर का, तो किसका किसका टाइम टेबल आया है इस पर मैं दूसरा वीडियो बनाऊंगा, लेकिन यहाँ पर मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप लोगों को सीएमपी डिग्री कॉलेज की ऑनलाइन क्लासें ज्वाइन करना है। ठीक है, तो दोस्तों ये जो नोटिस थी सुबह ही आ चुकी थी, लेकिन आ, मेरी तबीयत ठीक नहीं थी और मैं हॉस्पिटल में था, तो मैं वीडियो तब नहीं अपलोड कर सका, थोड़ा सा देरी हुई, इसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। लेकिन मैंने सोचा कि जो भी स्टूडेंट्स, जो भी दोस्त हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं उन तक ये नोटिफिकेशन पहुंचना चाहिए, ये इन्फॉर्मेशन पहुंचनी चाहिए, तो मैंने ये ज़रूरी समझा और मैं ये यहाँ पर आपको बताऊंगा कि कैसे आप लोगों को सीएमपी डिग्री कॉलेज में ज्वाइन होना है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं हम लोग। आप लोगों को अपना क्रोम ब्राउज़र या फिर गूगल कुछ भी खोल लेना है और उस पर सीधा टाइप करना है CMP degree college. CMP degree college dot A C dot in भी कर सकते हैं आप, या सीएमपी डिग्री कॉलेज करके आप सर्च कर सकते हैं, आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने टाइप कर दिया है सीएमपी डिग्री कॉलेज। आप यहाँ से सीएमपी डिग्री कॉलेज जैसे ही सर्च करेंगे तो इस प्रकार से कुछ वेबसाइट आपके सामने खुल के आ जाएगी। ठीक है, तो आप यहाँ से भी सीधे सीएमपी डिग्री कॉलेज की उस पर जा सकते हैं, आप लोग यहाँ से देख सकते हैं, या फिर आप यहाँ से जैसे ही टाइप करेंगे सीएमपी की वेबसाइट यहाँ से खुल जाएगी। ठीक है, आप अपने क्रोम ब्राउज़र में C M P college dot A C dot in search कर सकते हैं, तो सीधा आप उसकी वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। अब इस प्रकार से कुछ नोटिस यहां पर आपको दिखेगा, आप लोग यहां देख सकते हैं कि ये जो यहां से नोटिस है, ये नोटिस के द्वारा बताया गया है कैसे आपको क्लास ज्वाइन करनी है सीएमपी डिग्री कॉलेज की फर्स्ट ईयर की। तो आपको यहाँ से इसको कट कर देना है और यहाँ से आप देखेंगे साइड में आपको राइट हैंड साइड ऊपर की ओर यहाँ पर सीएमपी लाइव लिखा हुआ है। एक आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ, ये यहाँ पर सीएमपी लाइव लिखा है, तो आप लोग ये सीएमपी लाइव में यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे दोस्तों, इस प्रकार से कुछ ये आइकन आपके सामने खुलकर आ जाएगा। तो यहाँ पर कुछ नोटिस दी गई है, यहाँ पर देख सकते हैं। पहली बार यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि इसमें लिखा गया है कि पहली बार उपयोग करने वाले वालों के लिए सीएमपी लाइव पर ऑनलाइन कक्षा में शामिल होने के चरण, यानी कि आपको पहले अगर आप पहली बार लॉगिन कर रहे हैं तो आपके क्या-क्या स्टेप है वो यहाँ पर करना होगा, तो मैं वो आपको बता दूंगा यहाँ पर क्या-क्या करना है। ठीक है, तो इधर आप लोग देखेंगे ऊपर की ओर, तो यहाँ पर लिखा हुआ है, एक तरफ आप देखेंगे तो लिखा आपको मिलेगा यहाँ पर शिक्षक के लिए लॉगिन के लिए और यहाँ पर छात्र लॉगिन यानी स्टूडेंट लॉगिन कर सकते हैं और दूसरी तरफ शिक्षक। तो आप लोगों को छात्र वाले में यानी कि स्टूडेंट्स लॉगिन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों आप इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार से खुलकर आ जाएगा। जैसे ही ये आपका इसे खुलकर आता है आप लोग देखेंगे साइड में यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है कैसे आप लॉगिन करेंगे। जैसे कि यहाँ पर देखिए लिखा गया है, पहली बार लॉगिन करने के दौरान छात्रों को अपने enrolment number, U G A T number, P G A T number का उपयोग लॉगिन आईडी और पासवर्ड दोनों के रूप में करना होगा। दोस्तों मैं यहाँ से आपको एक बता देता हूँ, अगर आपने पासवर्ड अगर पहली बार यहाँ पर आप ए, अपना इनरोल कर रहे हैं तो आपको जो फ़ी रिसिप्ट मिली है उस पर देखेंगे आपका U G A T number, अगर आप यू जी हैं तो U G A T number, enrolment number लिखा होगा, आपको उसे यहाँ पर दर्ज करना है लॉगिन आईडी पे। जैसे ही यहाँ पर दर्ज करेंगे, अगर पहली बार आप दर्ज कर रहे हैं तो पासवर्ड पे भी, यहाँ पे भी और यहाँ पर दोनों के पास आपको यही लॉगिन करना होगा, ठीक है। और जैसे ही आप यहाँ पर अपना U G A T number डालेंगे तो आपके सामने एक फिर पेज खुलकर आएगा। वहाँ पर देखेंगे अगर आप पहले से लॉगिन नहीं हैं तो आपके पासवर्ड चेंज करने के लिए, सेव डिटेल के लिए भी लॉग एक, एक साइड आएगी, आपको वहाँ पर अपना नया पासवर्ड बनाने के लिए भी आएगा, आप कुछ भी नया पासवर्ड बना सकते हैं, लेकिन आपकी लॉगिन आईडी वही रहेगी, पासवर्ड आप चेंज कर सकते हैं, दूसरा पासवर्ड भी बना सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग जैसे इसको लॉगिन करेंगे तो वहाँ पर सेव डिटेल आएगा, वो डिटेल आप सेव कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों फर्स्ट ईयर की क्लासेस के लिए मेरे पास किसी का भी जो enrolment number I G P U G A T number नहीं था, इसलिए मैं यहाँ तक बताया हूँ। वैसे मैं आगे बता देता हूँ कि आपके पास कैसा पेज खुल के आएगा। अगर आप में से कोई स्टूडेंट जो फर्स्ट ईयर का है और वो मुझे कांटेक्ट करेगा तो मैं इस और अपना U G A T number मुझे देगा तो मैं यहाँ पर उसकी इस पे पूरा एक वीडियो बना दूंगा, कैसे आपको ज्वाइन करना है क्लास, कैसे करना है, कितने बजे आपकी क्लास दिखेगी, ये सारी चीज़ों के बारे में डिटेल इन, जो इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपको दे दूंगा। तो यहाँ पर अगर कोई छात्र है तो वो कमेंट बॉक्स में अपना U G A T number दे सकते हैं, तो मैं उस पर एक पूरा अच्छा सा वीडियो बना के डालूँगा जिसमें से आपको पूरा क्लियर होगा। वैसे तो यहाँ से भी आपको क्लियर हो जा रहा है, लेकिन इसके आगे का प्रोसेस यहाँ से नहीं खुलेगा। तो मैं यहाँ पर आप लोग जैसे ही यहाँ पर डालेंगे नंबर तो यहाँ पर खुल के आएगा। जैसे यहाँ पर अपना लॉगिन आईडी डालेंगे या पासवर्ड पे भी पहली बार अगर आप इनरोल कर रहे हैं यहाँ पर, तो आप पासवर्ड और लॉगिन आईडी दोनों में ही अपना इनरोलमेंट नंबर और U G A T number डालना है, ठीक है। और फिर उसके बाद आपको यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो लॉगिन हो जाएंगे। फिर आपका पासवर्ड चेंज करने का भी ऑप्शन आएगा, आप पासवर्ड वहाँ से चेंज कर सकते हैं, अपनी डिटेल को सेव कर लेंगे। आप पासवर्ड सेव करके रखिए, आप कभी भी ये लॉगिन कर सकते हैं और वहाँ से आप चेक कर सकते हैं सारी चीज़ें, आपकी प्रोफाइल खुल के आ जाएगी। तो आप लोग अगर कोई फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट्स है और वो सारे स्टूडेंट्स चाहते हैं कि और इस पर पूरा अच्छा से एक वीडियो बनाया जाए, तो आप लोग थोड़ा सा हेल्प करेंगे अपना U G A T number देकर, तो मैं उस पर एक डिटेल सा वीडियो बना दूंगा, ठीक है। सो thank you स्टूडेंट्स ये वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।